आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं brightcom स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक को डिस्कस करने का मुख्य कारण ये है कि एक वन साइडेड डाउन ट्रेंड के बाद पिछले वन वीक में स्टॉक का ट्रेंड देखेंगे तो मोर देन एट परसेंट का रहा है। इसके साथ ही एक ब्रेकिंग न्यूज ट्रेंड हुई है कि इसके जो सर्किट थे वो रिवाइज होते हुए दिखे हैं और फाइव परसेंट से इस स्टॉक के जो सर्किट है वो ट्वेंटी परसेंट रिवाइज होते हुए दिखा है और होप करते हैं कि इसका पॉजिटिव डायरेक्शन दिखेगा। इसके साथ ही चूंकि IT index काफ़ी डाउन ट्रेंड में है और अभी भी अमेरिका के अंदर देखेंगे तो सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है और brightcom इस समय अपने नियर 52 वीक लो के सपोर्ट पे है। तो अगर आप इस स्टॉक में निवेश करना चाहते हैं तो small quantity short to medium term के लिए लिए जा सकता है, जहां 32 के नियर अराउंड की बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी। एसएल बिलो 26 होना चाहिए और टारगेट देखें तो 60 टू 80 तक के target within maximum three to six month के ड्यूरेशन में दिख सकता है। साथ में ध्यान रखेंगे कि क्वांटिटी काफ़ी स्मॉल होना चाहिए, यहां से हेवीली इन्वेस्टेड करने की गलती नहीं करे। अभी भी इस स्टॉक में देखेंगे तो डिलीवरी मोर देन 50 परसेंट तक की दिख रही है और शॉर्ट टू मीडियम टर्म में एक ट्रेंड दिख सकता है।